ब्रह्मी ब्रह्मी हिंदी में बाकोपा मनियरा के नाम से भी जानी जाती है यह एक प्रसिद्ध जड़ी बुटी है जो भारत में पाई जाती है भारतिय आरिवेद में ब्रह्मी को दिमाग और नसों के लिए बहुत पाइदेमन माना चाता है इसे भारत में प्राचिन काल से ह उपचा और दवा की रुप में इस्तिमाल किया जाता रहा है। ब्राम्मी का प्रमुग गुण है कि यहां दिमाग की क्षमता को बढ़ाता है। और मस्तिक संबदी समयशाओं से निपटने में मदद करता है। यह नूरो प्रोटेक्टिव नूरो सर्च जक गुणों के कारण नूरोनों के स्थाईतों को बनाए रखता है। जो दिमागी जटेलताओं से निपटने में मदद करता है। ब्राम्मी का पौधा पूरी तरह से अउसदियर है। यह पौधा बुमी पर फ्यलकर बड़ा होता है। इसके तने और पत्तिय मुलायम, गुद्यदार और फूल सफेद होते है। इसका वग्यनिक नाम बाकोपा मौनियरी है। ब्राम्मी के फूल छोटे, सफेद, नीले और खुलाबी रंके होते है। यह पौधा नम स्थानों में पाया जाता है। तथा मुख्यत भारत ही इसकी उपज बुमी है। ब्राम्मी का एक पौधा होता है, जो बुमी पर फ्यलकर बड़ा होता है। इसके तने और पत्तिय मुलायम, गुद्यदार और फूल सफेद होते है। ब्राम्मी हरे और सफेद रंकी होती है। इसका स्वाद फीका होता है और इसकी तासीर शितल होती है। ब्राम्मी कब्ज को दूर करती है। इसके पत्ते के रस को पेट्रोल के साथ मिलाकर लगाने से गठिया दूर होता है। ब्राम्य में रख्त शूत करने के गुण भी पाये जाते हैं, यहां रदय के लिए भी पौश्चिक होता है, ब्राम्य को यहां नाम उसके रुद्धी वर्तक होने के गुण के करण दिया गया है, इसके निल निम्ब भी कहते हैं, क्योंकि यहां प्रदान तह जलासन बुमी मे पाई जाती है आयरविद में इसका बहुत बड़ा नाम है अवसतिय गुन या पून रुपेन अवसति पोता है या अवसति नाडियों के लिए पोस्टिक होती है फूल फूल अंडाकार होते है फूल दिसंबर से मई माह में आते है फुल फुल छोटे और आकार में अंडाकार होते हैं फर दिसंबर से मही महा में आते हैं बीज बीज छोटे और बुरे रंके होते हैं जिनका आकार पॉइंट बेर से पॉइंट थ्री मिमी तक होता है बीज छोटे और संख्या में कई होते हैं ब्रह्मी के फाइदे प्राचिन काल से चिकिस्चा की क्षेतर में ब्रह्मी जड़ी बुटी का उपयोग किया जा रहा है इसके इन तमाम गुणों का ही परिणाम है कि वेगिनानिक मेरंतर इसको लेकर शोद कर रहे हैं यहां हम ब्रह्मी के कुछ प्रमानित फायदे के बारे में बता रहे हैं अलजाइमर रोग में सहायक ब्रह्मी में एंटी उक्सिडेंट एंटी एक्सलेमेटरी वा एंटी कॉलेंसेंट गुण होते हैं यह गुण मस्तिक की कार्यक्शनता में सुधार कर सकते हैं साथ ही मिर्गी अनिंद्रा और चिंता को दूर करने में भी यह कारगर माने जाते हैं इसके अलावा ब्रह्मी में मुझूद यह गुण अलजाइमर यानि यादशक्ति कमजुर होने की बीमारी को भी दूर करने में सहायक हो सकते हैं रक्त संचार के लिए ब्रह्मी चून ब्रह्मी के फायदे रक्त संचार में भी देखे जा रहे हैं ब्रह्मी बुटी रदय और रक्त वाहिकाओं के अंदर मौझूद एंडोथिलियम मेमर बेरम से नाइट्रिक अक्साइड रिलीज करने के रक्त चाप के खत्रे को कम कर सकत हैं साथी इससे रक्त को पतला करने में मदद मिल सकती हैं जिससे नसों में रक्त का प्रवाह आसानी से हो सकता है इस आधार पर माना जा सकता है कि ब्रह्मी जड़ी बुटी रक्त संचार में सुधार करने में लाबकारी होती है हाईरविद मी सालों से ब्रह्में का उपयosi चिन्ता को दूर करने के लिए किया जान रहा है इसी वज़े से ब्रह्में के फाइदे में चिन्ता दूर करना भी शामिल है दरशल ब्रह्मे को यह के एंटीजेनिक बचड़ी बुटी माना जाता है यानि यह शरीर के तनाव को दूर करने में कारगर हो सकती है इसी आधार पर यह कहना बिल्कुल गरत नहीं होगा कि चिंता दूर करने के तरीके में ब्रह्मी को भी सामिल किया जा सकता है कैंसर के लिए ब्रह्मी के गूर ब्रह्मी का उप्यो कैंसर के जोखीम को कम करने में लापकारी माना सकता है इसकी वज़ा ब्रह्मी जड़ी बुटी में मौजूद एंटी कैंसर भून है जो ब्रेश्ट कैंसर सेल्स को बढ़ने से रोक सकता है एक अन्य शोध की माने तो ब्रामी कॉलम कैंसर की हाने कारे कोशिकाओं की वुथ्थी ते रोकने में वर्दगार साबीर हो सकती है बस ध्यान देखती कैंसर एक गंपीर बिमारी है इसका डॉक्टर से ट्रीटमेंट करवाना जरूरी है ब्रामी से कंसर का इलाज होता है यह समधने की बोलना करें दर्द में ब्रामी तेल के फाइदे ब्रामी को दर्द निवारक के रुप में भी उप्यो किया जग सकता है इसमें पाया जाने वाला एंटीनो रिसेप्टिव प्रभाव इसमें मदद कर सकता है दरसल इस प्रभाव को दर्द कम करने के लिए जाना जाता है। इसी वज़ा से ब्रह्मी को दर्द निवारक उसदी के रुपमे में भी जाना जाता है। इस गुमों के कारण ब्रह्मी को नियुरोबैतिक दर्द की स्थिती में घरेलू इलाज के लिए इस्तिमाल किया जा सकत प्रतिरक्षा प्रणाली में सुधार, ब्रह्मी बुट्टी प्राक्तुतिक गुरुप से प्रतिरक्षा प्रणाली को बटाने में मदद कर सकती है। शोट की माने तो ब्राह्मी का सेवन करने से शरीर में इम्मून गलोबिन एंटीबोडीज का उत्पादम बढ़ सकता है। इसी आदार पर कह जा सकता है कि ब्राह्मी से सरीर की प्रतिरक्षा शक्ति बढ़ सकती है। और बिमारियों से लड़ने में फाइदा मिल सकता है शुगर को नियंत्रित करने में ब्रह्मी के फाइदे ब्रह्मी में एंटी ऑक्सिडेंट के साथ-साथ एंटी डायबिटिक प्रभाव भी पाए जाते हैं यह कारण है कि ब्रह्मी शुगर को नियंत्रित कर सकती है मना जा सकता है कि यह बुट्टी शुगर को नियंती द्रखने में पाइदे मन्द हो सकती है पाचन तंत्र को मद्बूत करने के करे ब्रह्मी जड़ी बुटी ब्रह्मी को विटामिन और मिनरल का अच्छा स्तुरूत मना जाता है इसमें कुछ फाइबर की मातरा भी मुझूद है फाइबर अन्ट में हनिकारक पदातों को साप करने के पाचन तंत्र को मद्बूत करने में सहायक हो सकता है इसके अलावा यह पाचन प्रणाली को धिमा कर मल की निकासी में सहाय कर सकता है ब्रह्मी के नुकसान किसी भी चीज का अतिक स्योन फायदे से ज्यादा नुकसान पहुशता है ठीक वैसे ही ब्रह्मी के फायदे वो नुकसान दोनों ही है इसका अतिक मातरा में किया गया स्योन नुकसान दायक हो सकता है आये जानते है कि ब ब्रहम्य के अधिक स्योन के दस्त के साथ ही पेट में ठन और मतली जैसी शिकायत हो सकती है। ब्रहम्य का उप्योग करने से प्रद्धनक्षम्ता प्रहभावित हो सकती है। इसलिए अगर घर्बधारण के बारे में सोच रहे है तो इसके स्योत से परहेज करें। इस आर्टिकल के मत्यम से आप जान ही गए होंगे कि ब्रह्मी लाबकारी आयरुवेदिक जड़ी बूटी है इसमें एक है यह तौन मन और मस्ति को तंदूरस रखने में काफी हद तक मदद कर सकती है यह हमने ब्रह्मिक के फायदे और नुक्सान दूनों के बारे में बताया गया है इसलिए इसका उप्यूग सिमित मात्रा में ही करें साथ ही इससे किसी बीमारी का इलाय समझने की बूल ना करें हमक लोगों ने इसे सवाल किये थे उसके जवाब में दे रहा हूं क्या हम रोजाना ब्रह्मिक का सियोन कर सकते हैं हाँ सिमित समय और सिमित मात्रा में रोजाना ब्रह्मिक का सियोन कर सकते हैं बस त्यान दूने कि किसी भी चीज का अधिक सियोन फायदे से ज्यादा नुक् साथ ही पेट में एटन और मतलिक जल्जी समझ से हो सकती है दूसरा सवान क्या ब्रह्मी बुट्टी तवचा के लिए अच्छी है हाँ ब्रह्मी के फाइने तवचा के लिए देखे जा सकते हैं इसमें मौझूद गून कॉले जोन को बठाकर तवचा को चमकदार और स्वस्त बनाते हैं साथी तवचा के रुखेयन पन टिलेपन और जुर्यों से चुटकारा दिलाने में मददगार साबित हो सकते हैं